हलो फ्रेंटस वेलकम दो चैनल आप देख रहें हैं मेहट्सव अबनीष आज हम डिसकस करेंगे बाल विकास के सिध्धान्तों का शेक्षिक महत्व क्या होगा कि तो फ्रेंटस बाल मनविज्ञान का बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक है कि किस प्रकार हम जो प्रिंस्पल्स ह है development के child development के उनको हम education में कैसे यूज कर सकते हैं जिससे की learning process जो है enhance हो तो important चीज़े देखते हैं उसके बाद हम question answer discuss करेंगे जिससे की आपके practice question answer करने की हो जाए ठीक है तो इसमें देखका सबसे पहले देखिए कि बाल विकास की सिद्धानतों के ज्यान की वज़े से जो है चोटी कक्षाओं की बात करें तो निचली कक्षाओं में जो सिक्षण की खेल पदती है और मूल रूप से ब्रद्धी और विकास के मनोवैग्यन सिद्धानतों पर ही आधारित होती है तो इसलिए उस खेल पदती के माधिम से अगर बच्चों को पढ़ाना है तो इन सिद्धानतों का ज्यान होना एक शिक्षक को बहुत जरूरी है इसके बाद और कुछ इंपॉइंट पॉइंट देखते है कि बाल विकास के सिद्धानत से ही पता चलता है कि कौन से शिक्षक अधिगम शैली वो बहतर होगी किसी बैक्तिक बिनता वाले बच्चे के लिए अलग-अलग बैक्तिक बिनता लेके बच्चे पैदा होते है तो उनको पढ़ाने की कलाभी शिक्षण विदिया भी अलग ही होनी चाहिए तो बालकों की व्रद्धी एम विकास के सिध्धानतों से बालकों की भविश्य में होने वाली प्रग्रती का अनुमान लगाना काफी हद तक संभव होता है। तो बाल विकास के सिद्धानतों का ज्यान इसलिए भी जरूरी है क्योंकि भविश्य में किस बच्चे के अंदर क्या प्रगत्य होने वाली है उसका अनुमान लगाया जा सकता है जैसे कि छोटी क्लास में अगर बच्चा अच्छा परफॉर्म कर रहा है वो लर्णिंग प्रो समर्श देने में निर्देशन देने में उनको असानी होगी टीचर को अगर इन शिक्ष्ण सिद्धानतों का पता होगा बहलुंट का सभी दिशाय अर्थात विविन पहलों जैसे मानसिक विकासूं, इस बात का घ्यान शिक्षकों को और अभिवाव को सालक के सरवानगिन विकास्त के न कलिए परियुरत करता है आद किसी बच्ची के वृद्धिविकासत के पारें बात करने हैं तो चकार tailored विकास न ragas पांसिक विकास भी है समवेगातिक विकास भी है और यह एक दूसरे से जुड़े होते हैं एक भी प्रवावित होगा तो दूसरा आटमेटिकली उसमें दिक्कत आएगी ठीक है तो सर्माइगण विकास के लिए बाल विकास के सिद्धान्तों को जानना बहुत जरूरी है अग रहेगा तो इसलिए जो है बाल विकास के सिद्धान्त जानना जरूरी है बाल विकास का अद्धिχन सिक्षकों को इस बात की इस परस्ट जानकरी देता है कि बालक की शक्तियों योग्यताओं छमताओं और विहवारD विकास में अनुवांश्की और वातावरहण किस सीमात किस रूप में उत्तरदाई ठहराई जा सकते हैं जानकारी शुक्त वो अपने उत्तरदायतों का सही तरीके से पालन करने में सायक होती है इसा ही तरीके से तरदायत निभा पाएंगे अगर शिक्षकों को बच्चों की छंताओ विवार और जो पर्टिकुलर उनके अंदर अच्छा ही बुराइए गुण है योग्यताओं के बारे में पता चलिगा तो सही तरीके से वो अध्यापन कार्जे कर पाएंगे और दर्श शिक्षक को एक कुषभ शिक्षक के रूप में बना सकते हैं और अध्यापन कार्य बहतर तरीके से करके बच्चों को ज्यान दे सकते हैं अब दिन पे बेस क्वेश्चन जो एक्जाम में पूछे गए हैं उनको डिसकुस करते हैं तो फ्रेंट्स गॉस्चंन है सीटेट में आगा कॉस्चन हम बच्चे के विकास के सिध्धानतों को समझना दौन comment करता है किस प्रिकार ड़कर सहायता करता है तो पहला option है शिख्षारति की आर्थिक promise प्रस्टमामी को लानने में तो यह तो बिल्कुल नहीं होगा, शुक्षार्तियों क्यों पढ़ाना चाहिए, यह है ओचित्ते स्थर्विट में, तो क्यों पढ़ाना चाहिए, इससे तो कोई मतलब नहीं है, बाल विकास के सिद्धानत होगा, बाल विकास के सिद्धानत हमें इस बात में मदद करते हैं, कि किस बच्चे को किस अधिगम शायली में पढ़ाना बहतर होगा तो ये option number third कहता है अधिगम शायली को प्रभावी रूप से संबोधित करने में ठीक है next question देखते हैं कि ये question में पूछा गया है यदि कुछ विद्ध्यारतिक अक्षा में अध्यापन की चितुरत्ति में नहीं है ठीक है अध्यापन की चितुरत्ति मतलब उनका मन नहीं है पढ़ने का तो सिक्षक को क्या अध्यान के लिए बात दिये करेंगे जबस्ति पढ़ाएंगे नहीं उ सुनाइए कुछ इंट्रेस्टिंग बात बताईए जो भी आप पढ़ाने वाले हैं उससे जुड़ी कोई इंट्रेस्टिंग कहानी बनाके ठीक है बच्चों को बच्चे कंदर इंट्रेस्ट पैदा करो जिस सगी वो खुद कहें कि सर हमें ये चीज पढ़ाओ ठीक है तो इस तरीके से ये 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 तभी पॉसिबल होगा जब बाल विकास की सिद्धात इक शिक्षक को अच्छी तरह से पता होंगे नेक्स्कूशन देखते हैं प्रात्मिक शिक्षक के लिए बाल मनुविज्ञान का ज्यान आवश्च है क्यों तो यह बच्चों को अनुशाशित बनाने में सायक होता है परिक्षा परिणामे उन्रती ये बच्चों को अभी प्रेरित करने के लिए सुविधाजनक तरीका बन जाता है बच्चों के विवार को समझने में सिक्षक की सायता करता तो देखिए यहां पहला और दूसरा उप्चिन तो बिल्कुली गलत दिख थर्ड और फोर देखते हैं बच्चों को अभी प्रेरित करने के लिए सुविधाजनक तरीका बन जाता है अभी प्रेरिणा की बात की गई है ठीक है जबकि सबसे इंपोटेंट बात बाल विग्यास के सिध्धात या बाल बनोविज्यान को जानने का यह होता है कि बच्च है कि जिस भी टाइब की समस्तिया है उसका नेराकन तब हो पाएगा ठीक है तो बच्चों के बिभार को समझना पहले इंपोर्टेंट चीज है उप्शन नमबर फोर करेक्ट आंसर ने एक्स कोशन देखते हैं शिक्षक को ज्यान होना चाहिए किस बात का अध्यापन विश आपके दिमाग में बैठ गयोगी अब जब भी एक्जाम में कोशन आएगा तो आप उसी के अनुरूप कोशन आंसर अपने कर सकते हैं तो फ्रेंट्स मिलते हैं नेक्स टूरियो में तब तक के लिए धन्यवाद